जय मातादी दोस्तों, कैसे हैं आप? उमीद करती हूँ आप और आपकी चाहने वाले खुश होंगे, स्वस्थ होंगे आपके जीवन को और सुखी और मंगल मैं बनाने की भावना के साथ आज मैं आपके सामने उपस्तित हूँ एक साधारण और शक्तिशाली उपाय लेकर दोस्तों, इस विधी द्वारा आप किसी भी व्यक्ति को सम्मोहित करके अपने वश में कर सकते हैं यदि कोई महिला है, जिसको आप पसंद करते हैं या कोई लड़की जिसे आप अपना दिल दे पैठी हैं या कोई अपना जो रूट गया हो, इस विधी द्वारा आप उसे अपने जीवन मिला सकते हैं प्रेमरस घोल सकते हैं तो चलिए आपको बताती हूँ कि वो कौन सा उपाय है जिससे आप दुनिया के किसी भी व्यक्ति को अपने वश में कर सकते हैं और उससे अपना मन चाहा काम करवा सकते हैं दोस्तों मैं विधी बताने से पहले एक मुख्य बात आपको बता दूँ कि जब भी आप इस विधी का प्रेयोग करें तो इस बात का खासतोर पर ध्यार रखें कि आपके आसपास कोई और नहों आप उस समय बिलकुल अकेले हो क्योंकि अगर आप अकेले में इस विधी का प्रेयोग करेंगे तभी इसका असर आपको जल्द से जल्द देखने को मिलेगा तो दोस्तों तयार हो जाएए जाने के लिए इस प्रचंड वशी करण विधी को जिसे आप किसी भी स्त्री को महिला को या किसी भी लड़की को अपने वश में कर सकते हैं अपने वशी भूत कर सकते हैं दोस्तों आज का जो उपाए मैं आपके लिए लेकर आई हूँ वो है नाभी से जुड़ा हुआ तो जरा सोचिए क्या इससे आसान कोई टोटका हो सकता है नाभी को सिर्फ चूने से हम दुनिया के किसी भी व्यक्ती को अपने वश में कर सकते हैं और उससे अपनी हर बात मनवा सकते हैं अपना मन चाहा हर कारे करवा सकते हैं और सबसे अच्छी बात ये है कि आपको इसे अपने बिस्तर पर लेटे-लेटे ही करना है। लेटने के बाद आपको उस व्यक्ती का ध्यान करना है जिसको आप वश्मे करना चाहते हो। और ध्यान करते वक्त अपने सीधे हाथ की तरजनी उंगली नाभी पर रखनी है जी हाँ सीधे हाथ की तरजनी उंगली को नाभी पर रख कर एक मंत्र का जाप करना है ये मंत्र एक सिद्ध मंत्र है जिसका आपको बिल्कुल सही तरीके से एक डम स्पस्ट उचारण करना है ये मंत्र है ओम त्रेम त्रेम त्रिह यह विधी का प्रयोग करके किसी भी प्यार करने वाले या किसी भी दोस्त या मित्र को अपने वश में किया जा सकता है उसे अपना बनाया जा सकता है अपनी इच्छाओं को आप पूर्ण कर सकते हैं अगर आप भी दोस्तों किसी भी कारणवश यह विदी आपको समझ नहीं आई है या कोई संचिय आपके मन में बना हुआ है या आप इसको करने में असमर्थ महसूस कर रहे हैं तो आप दोस्तों हमारे स्क्रीन पर दिये जाने वाले नंबर पर संपर्ख करें या वाट्सअप करें हमें मेसेज करें और अपनी जो भी समस्या है उसका समधान पाए जै माता दी